हलो दोस्तो नमस्कार और आज हम डिसकस करेंगे अप्टिकल फाइवर केविल पर जो डिपार्टमेंटल एक्जाम या रेक्रूटमेंट बेस एक्जाम या जॉब इंटर्वो में जो कोश्चन पूछे जाते हैं उन सभी कोश्चन और उन बिंदू ओपर आज हम डिसकस इसलिए वीडियोो को लाइस तक देखना है वीडियो को सेर करना है चैनल को सब्स्क्राइब करना है और लाइक करना है तो चलते हैं वीडियो प्लास्टिक का बना होता है इसके अंदर के भाग जो optical फाइवर केवल है उसके अंदर का वो कौन सा भाग है जिसमें से डाटा ट्रेवल करता है डाटा का प्रवाभ होता है तो जो OFC केवल होती है उस OFC केवल पर जो फाइवर के दो पाथ होते हैं कोर और क्लेड कोर यह हो गया और क्लेड कोर की उपर वाला भाग हो गया इसलिए हमेशा जो सिगनल ट्रेवल करता है कोर में होकर के ही ट्रेवल करता है और के फाइवर का वहवाग जिससे प्रकास सिगनल परावर्थित होता है तो जब हम कोर में सिगनल डाटर ट्रेवल करते हैं ट्रांस्मिट करते हैं कोर में जब हमने डाटर सिगनल ट्रांस्मिट किया तो कोर की तुलना में क्लेड का जो रिफलेक्टिव इंडेक्स होता है व क्लैड है इसे क्लैड है क्लैड सिगनल को भार ना जाकर कि वापस उसी में रिफलेक कर देती है बिला प्रकास क्या पूर आंत्रक परवर्थन की जो घठना होती है वो यहीं पर होती है तो जो कोर से जो सिगनल जाएगा वो क्लैड से रिफलेक्ट हो करके वापस उसी मोड में मतलब कोर में हमने ट्रांस्मिट किया है और कोर में जो सिगनल ट्रांस्मिट किया है वो जिग जैक की रूप में जाएगा तो जैसे ही जिग जैक में जब उबर जाएगा क्लैड आएगा क्लैड से वापस रिफलेक्ट ह करके वापिस उसी मोड वाजाता है और यह प्रकास के पूरा अंत्रिक प्रवतन की गटना यहीं गटत होती है क्योंकि कोर की तुलना में क्लेड का रेफलेक्टिव इंडेक्स कम होता है इसी करके जो जिस मोड में हमने डाटर सिगनल की जो लाइट पल्स वेजी है वो उसी मो अप्टिकल फाइवर में डाटा ट्रांस्मिशन किस रूप में होता है अप्टिकल फाइवर केबिल में डाटा का ट्रांस्मिशन लाइट के पल्स के रूप में होता है और जो लाइट की पल्स होती है उसको हम लेजर या LED के द्वारा जेनरेटर करते हैं अप्टिकल फाइ signal को core में transmit करते हैं, तो जो signal होता है少 believers के ना में सिक्नल को ट्रांस्बिट करते हैं वो उसी मोड में वापस जाता है तो जो रेक्लेड का कहाम होता है उस signal को रिफलेक्ट करके वापस उसी मोड में करना है तो इसका answer is B correct ओएफसी केविल में कमजोर signal की छमता को बढ़ाने के लिए कौन सी तक्निकी का यूज करते हैं तो ओएफसी में signal को रेक्लेड करता है तो रेक्ट्री टेक्निक लोईज़ को यूज करते हैं भी आंसर इज करेक्ट है लम्बी दूरी की सपीच वडाटा ट्रांस्मिशन में transmission की गती को समान बनाए रखने के लिए क्या किया जाता है तो उसमें signal को regenerate किया जाता है बी answer is correct है मुख रूप से कितने प्रकार के optical fiber के वलोग अप्रियो करते हैं क्योंकि mode की अंसार optical fiber दो प्रकार की होती है single mode और multi mode तो इसमें be answer is correct है single mode fiber में core का diameter कम क्यों रखा जाता है क्योंकि single mode fiber होता है वो long distance communication के लिए यूज किया जाता है long distance communication में यूज करेंगे तो उसमें एक ही light signal या light की pulse से travel करेगी इसलिए उसमें less reflection less data loss और more distance data communication कराने के लिए उसके core का diameter कम रखते है वीज का answer correct है single mode fiber में data transmission होता है single light ray की रूप में क्योंकि single mode fiber में single light ray ही travel करती है single mode fiber किस प्रकार के speech और data transmission में प्रियोग किया जाता है तो single mode fiber लंबी दूरी के लिए यूज किया जाता है long distance communication के लिए single mode fiber यूज किया जाता है multi mode fiber में core का diameter जादा क्यों रखते हैं क्योंकि multi mode fiber short distance communication में यूज करते हैं इसलिए हम एक समय में एक से अधिक data की जो light की पल्स है वो travel कराते हैं इसलिए उसकी जो डाया है core का डाया है वो जाद रखते हैं ताकि एक समय में बहुत सारे जो light signal है उसको travel करा सकते हैं multi mode fiber में data transmission होता है multi light ray के रूप में मल्टी मोड फाइवर किस प्रकार के speech और data transmission में प्रियो किया जाता है तो multi mode fiber short distance या कम दूरी में इसमाल किया जाता है OFC केबल का प्रियो बरतमान में copper की तुल्णा में बहुत ज़्यादा क्यों किया जा रहा है डी answer करें आप्टिकल फाइवर केविल के दो फाइवरों को जोडने को क्या कमोगे splicing और आप्टिकल फाइवर के दो फाइवरों को जोडने को क्या कहते है तो दोनों question same है splicing machine के दोरा इस splicing को किया जाता है अप्टिकल फाइवर केविल में डेटा ट्रांसफर किसे सिद्धान पर होता है तो अप्टिकल फाइवर केविल में जो light की जो पलस होती है total internal reflection के सिद्धान पर travel करती है electrical signal को light signal में बदलने का काम कौन सा करता है electrical signal को light signal बदलने के लिए laser या LED यूज़ करते है laser होता है वो long distance के लिए और LED होती है वो short distance के लिए यूज़ हम करते है light signal को electrical signal में बदलने के लिए क्या यूज़ करोगे तो जो light की pulse आती है उसको electrical की pulse ये electrical signal में convert करना है यदि light signal को electrical signal में बदलने के लिए क्या किया जाता है तो जो light की pulse से जाती है उसको electrical pulse में convert करने के लिए APD या फिर photo diode का use करते है अब APD होती है APD का use हम long distance communication में use करते है photo diode का short distance communication में करते है optical fiber cable में चो data transfer होता है उसकी speed कितने तक support करता है fiber cable तो ये up to 10 gbps तर ये support करता है optical fiber cable में data किस form में transfer होता है तो digital light की pulses होती है जो electrical pulse को light की pulse में digital light pulse में convert किया जाता है उसको travel करा जाता है तो digital light pulse में ये travel करती है optical fiber में internal reflection होने का कारण क्या है क्योंकि जो core की तुलना में clade का reflective index कम होता है जिसके करके ये total internal reflection की गटना होती है तो इसका b answer is correct है digital signal होता है वो किस format में होता है digital signal binary format zero और एक की रूप में होता है optical cable को उसकी strength के आधार पर कितने भागों में बाटा जा सकता है तो जो optical fiber की जो strength है उसके आधार पर दो भागों बाट सकते है पहला है luse tube और second है type तो जो luse tube होती है इसमें जो fiber होते हैं उनके बीज में एक protection जेली भरी होती है ताकि fiber में किसी प्रकार का कोई losses कुछ damage वगरा ऐसा ना हो इसलिए उसकी protection के लिए protection जेली भरी होती है और जो tight tube होती है इसमें किसी प्रकार की कोई जेली नहीं होती इसमें एक या तो metal का या फिर एक hard plastic के combination से बना एक sensor strength होता है जो इस cable को protect करता है तो इस optical fiber को उसकी stand के आदार पर दो खामर बाट सकते हैं बाटते हैं optical cable को उसकी signal mode signal जो होता है उसकी mode के आदार पर कितने भागों बाटेंगे उसको हम दो भागों हम बाटेंगे answer is b correct है इसमें पहला है single mode और दूसरा है multimode single mode और multimode तो भागों में हम बाटते है multimode fiber cable में light pulse को create करने के लिए क्या use किया जाता है जो light की pulse create करेंगे electrical signal is convert into light pulse with the help of LED क्योंकि जो multimode fiber होता है वो sorted distance communication में यूज होता है sorted distance communication में जो आपका light का source होता है वो होता है LED और जो single mode fiber होता है उसमें light का sources होता है laser तो 28 नमबर question में आंसर होगा LED single mode fiber cable में light pulse को create करने के लिए laser को use करेंगे क्योंकि long distance communication में single mode fiber use किया जाता है इसलिए वहां पर laser यूज होगा single mode fiber में electrical pulse को create करने के लिए क्या use करेंगे अब electrical pulse create करने है तो single mode fiber में जो light signal आता है light signal को electrical pulse में convert करने के लिए photo diode का use करेंगे optical fiber cable किस किस की बनी होती है optical fiber cable का जो construction होता है, core होती है, glad होता है, buffer होता है, jacket होता है तो इसका answer D is correct है optical fiber cable में प्रकास का पूरा आंतरिक परवर्तन कब होता है प्रकास का पूरा आंतरिक परवर्तन के लिए light की रिये होती है सगन माद्यम से विरल माद्यम में आप्तित होनी चाहिए और आप्तन कोन का मान क्रांतिक कोन से अधिक होगा तभी यह total internal reflection होगा तो इसलिए इसका C is answer correct यह ओप्तिकल फाइवर केवल का प्रियोग बरतमान में कहां यूज हो रहा है बरतमान समय में local area network है wild area network है metrical area network माद्दा सभी प्रकार के network हों भी यूज हो रहा है तो इसका D answer is correct है बरतमान समय में optical fiber cable में कौन सा port ज्यादा यूज हो रहा है तो optical fiber cable के equipment है उसमें हमारा SFP port होता है small form factor तो SFP port आजकल बहुत ज्यादा यूज हो रहा है तो SFP port में कौन सा connector support करेगा SFP port होता है उसमें LC connector यूज होगा किस पर का connector यूज होता है LC connector Lucian connector LC connector को बोलते हैं Luest and connector जो SFP port में यूज होता है OTDR की full form क्या है optical time domain reflectometer OTDR OTDR की full form है optical time domain reflectometer यह answer is correct optical time domain reflectometer का और्प्योंग किया जाता है optical time domain reflectometer का और्प्योंग Optical Fiber में Link की Connectivity, Link Loss, Fiber Loss, Connector Loss आधी की Testing के लिए OTDR का यूज़ किया जाता है तो उसका D is Answer is Correct Optical Timing, Domain, Reflectometer किस प्रकार की Device है? यह Opto-Electronic Device है B, Answer is Correct Fiber Cable के Link में दो पॉइंटों के बीज की दूरी को पता लगाने के लिए क्या करो हो? मतलब Link Connectivity या दो लिंकों के बीज में या दो पॉइंटों के बीज की Distance कैलकुलेट करने के लिए हम OTDR का यूज़ करते हैं B, Answer is Correct End-to-end, Link Loss, Optical Loss, Return Loss, Point High Losses आदि की कैलकुलेट करने के लिए हम OTDR का यूज़ करते हैं B, Answer is Correct Data को लंबी दूरी तक Low Loss पहुचाने के लिए कौन से Network का प्योग करोगे? तो Optical Fiber Cable का Network है जो Non Distance Communication के लिए Low Loss के साथ में हम यूज़ करते हैं Single Mode Fiber है Single Mode Optical Fiber Cable में जो उसकी Signal की जो Wavelength होती है वो कैसी यूज़ करते हैं? तो इसमें 1310 Nanometer से 1550 Nanometer के बीज़ की जो Wavelength होती है उसको हम Single Mode Fiber में Long Distance Communication के लिए यूज़ करते हैं इसका ए आंसर है सई Multimode Optical Fiber Cable में किस Wavelength का प्योग करते हैं? तो जो Multimode होता है वो Short Distance Communication में यूज़ की होती है इसलिए 850 से 1300 Nanometer की जो Wavelength होती है उसको हम यूज़ करते हैं Optical Fiber की bandwidth क्या है? जो उसकी bandwidth है? 900 जो Optical Fiber Cable है उसकी bandwidth नौसो टेरा हट्स की होती है टेरा हट्स की DWDM का पूरा नाम क्या है? Dance Wavelength Division Multiplexing Dance Wavelength Division Multiplexing DWDM दी फुल फॉर्म है DWDM टक्निलोजी यूज़ करने के बाद Optical Cable में डाटा स्पीड कितनी हो गई तो ये 400 GB से भी ज़्यादा 400 GB पर सेकंड जो DWDM DWDM उसकी wavelength को बढ़ाने के लिए उसकी bandwidth को बढ़ाने के लिए DWDM पर यूज़ किया जाता है तो इसकी DWDM टेक्नोलोजी को यूज़ करने पर Optical Fiber Cable में डाटा की स्पीड होती है 400 GB पर सेकंड से भी ज़्यादा हो गई दी इस आंसर करेक्ट Optical Fiber में bandwidth को बढ़ाने के लिए किस तक्निक निकाव यूज़ किया जाता है किस तक्निकी का प्रियोग किया जाता है DWDM किस तक्निकी से विविन एनालोग या डिजिटल सिगनल को एक साथ एक लाइन पर बेश सकते है Multiplexing Multiplexing क्या करता है Input menu होती है Output एक होती है मैनी सिगनलोग को multiplex करके एक ही मीडिया पर पास्वर्ट करने की टेक्नोलोजी होती है उसको हम Multiplexing कहते है C is Answer is Correct FDM Full Form क्या है FDM की Full Form क्या है FDM की Full Form है Frequency, Division, Multiplexing C is Answer is Correct FDM तक्निकी कहां पर प्योग की जाती है FDM टेक्निकली टेक्नोलोजी वहां यूजिए जाती है जहां पर जो केरियर का जो सिगनल होता है वह एनलोग होता है केरियर का जो सिगनल केरियर सिगनल एनलोग होगा वहां पर Frequency, Divisional Multiplexing यूज Divisional Multiplexing यूज होती है FDM किस प्रकार की टेक्नोलोजी है FDM एनलोग प्रकार की टेक्नोलोजी है B is Answer is Correct Fiber Splicing किस रूप में जाना जाता है Fiber Splicing दो अलग अलग अप्टिकल फाइवर के बीच एक आइस्थाई या इस्थाई Connection होता है उसको हम Splicing कहते हैं जो दो फाइवरों को जोडने की टेक्नोलोजी Splicing होती है C is Answer is Correct Optical Fiber Cable में कितने प्रकार की Splicing होती है Optical Fiber Cable में दो प्रकार की Splicing होती है Fusion Splicing और Mechanical Splicing Optical Fiber Cable Single Mode में Core का Diameter कितना होता है तो जो Single Mode Fiber में Core का Diameter 8-9 Micrometer के बीच में होता है 8-9 Micrometer के बीच में होता है The Answer is Correct Optical Fiber Strength के आधार पर कितने भागों में बाटा जाता है दो भागों में Lose Tube और Tight Tube Optical Fiber Cable Single Mode में Cladding का Diameter कितना होता है जो Core का जो डाया होता है 8-9 Micrometer होता है और जो Clad का जो डायामिटर होता है वो 125 Micrometer होता है Single Mode Fiber में Optical Fiber Cable में Multi Mode में Core का Diameter कितना होता है Core का Diameter Multi Mode Fiber में 50 micrometer से 62 micrometer के बीच में होता है C answer is correct Fiber cleaver का प्योग कहां किया जाता है Fiber cleaver का प्योग Fiber को 90 degree पर काटने के लिए किया जाता है अब Fiber को 90 degree पर कहां काटने है जब Fiber की splicing करेंगे तो D is answer is correct Fiber stripper का प्योग कहां पर किया जाता है Fiber stripper का प्योग पर Fiber की जो Clading की Primary Coating को अठाने के लिए किया जाता है और Primary Coating कब करेंगे तब हम Splicing करेंगे तो C is the answer is correct सबसे कम Fiber Loss किस प्रकार की Splicing में आता है तो जो Fusion Splicing होती है उसमें सबसे कम Losses आता है यह answer is correct Fiber Cable Link में दो पॉइंटों के बीच की दूरी को पता लगाने के लिए OTDR का यूज़ किया जाता है B is the answer is correct Full Form of the FTTS Full Form of the FTTS FTTS की Full Form है Fiber to the Home आजकल जो Fiber to the Home Facility कई प्रकार के जो Network के Service Provider है ISP को आजगल दे रहे हैं जैसे रेल आपका रेल वायर देता है जी ओ है यह एटल है यह कुछ Fiber to the Home Facility दे रहे हैं OFC गलत तरीकी से जमीन में बिच्छाई गई है जिसके कानक कुछ Loss होता है उसका पता लगाने के लिए कौन सा equipment यूज़ करोगे तो इसका अंसर होगा OTDR Optical Time Domain Reflectometer होता है वो दो link के बीच की connectivity, दो point के बीच की distance, fiber loss, connector loss, splicing loss, band loss सभी प्रिकार के loss हो को calculate करने के लिए OTDR का यूज़ करते दोसका answer is be correct है DSLAM का full form क्या है? DSLAM Digital Subscriber Line Access Multiplexer DSLAM की full form Digital Subscriber Line Access Multiplexer कोता है DSLAM किस layer पर काम करता है? DSLAM OSI के data link layer पर काम करता है DSLAM अलग-अलग IP network device के बीच में traffic को reroute नहीं करता है इसका reason क्या है? DSLAM अलग-अलग IP network device के बीच में traffic को reroute नहीं करता है क्योंकि जो DSLAM होता है वो data link network पर काम करता है Luce tube cable में fiber की शरुक्षा के लिए क्या प्रियूब करते है तो जो Luce tube होती है उसमें fiber protection के लिए protection jelly ये liquid jelly यूज की जाती है C is answer correct Tight tube में fiber की शरुक्षा के लिए क्या यूज होता है? ये straight wide होती है वो metal की भी हो सकती है और hard plastic की भी हो सकती है वो उसे fiber protection के लिए यूज होती है जब कोई प्रकास की किरण सगन माध्यम से viral माध्यम में परिविस करती है और यदि आपतन कौन का मान करांति कौन के मान से अधिक होता है तो प्रकास की किरण viral माध्यम में ना जाकर सगन माध्यम में ही परावर्तित हो जाती है और इसी गटना को प्रकास का पूरण vocês परावर्तित के लिए इसी को total internal reflection केते है इसी सिद्धान्त के आधार पर इस Optical Fiber Cable में Light Signal Travel करता है TDM क्या है? TDM Time Divisional Multiplexing FDM, Sorry, WDM Wavelength Divisional Multiplexing यह जो TDM होती है Digital Multiplexing Technology है और WDM है यह Analog Multiplexing Technology है CDM क्या है? Code Division Multiplexing अब Multiplexing क्या है? What is the Multiplexing? यह कैसी तक्निकी जिसके द्वारा Transmission में Transmission के विविन Analog और Digital Stream Signalों को एक साथ एक Link पर भेजने की जो Technology होती है उसको Multiplexing कहते है Optical Fiber Cable क्या है? समझाए Optical Fiber Cable एक ऐसी Cable को कहा जाता है जिसमें Data Transmission के लिए Light के इस्तिमाल किया जाता है इस Cable की मदद से काम समय के अंतराल में बहुत बड़ी मात्रा में Data को एक स्थान से दूजरे स्थान पर Transmit किया जा सकता है Optical Fiber Cable कितने प्रकार के होती है? Optical Fiber Cable मुख रूप से दूप्रकार के होती है Single Mode Fiber और Multi Mode Fiber Single Mode Fiber क्या है? Single Mode Fiber ऐसी Optical Fiber Cable है जो Long Distance Communication के लिए यूज होती है इसका Core का Diameter कम होता है और इसमें जो Single Mode में जो इसकी जो लाइट की जो wavelength होती है वो 1310 से 1550 के बीच में रखते हैं तो यह point है कुछ आपको याद रखने हैं तो दोस्तों आज के वीडियो कैसा लगा? प्लीज कोमेंट बॉक्स में बताएं और मेरा next वीडियो होगा वो OSI लेयर पर objective टाइट पोईश्चन के उपर होगा होगा है